CASH FLOW STATEMENT का एक और क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। कंप्लीट CASH FLOW STATEMENT बनाएंगे हम उसमें। सीबीएसई में 2016 में क्वेश्चन आ चुका है। के के लिमिटेड है, बैलेंस शीट दे रखी है हमें 31 मार्च 2015, 31 मार्च 2014। सबसे पहला काम डेट ईयर चेक कर लो, 2014, 2015, ओपनिंग क्लोजिंग, शेयर कैपिटल दे रखा है, रिजर्व्स एंड सरप्लस, जिसके आगे नोट नंबर लिखा है उसका नोट्स टू अकाउंट्स ज़रूर देखना है हमें। देन लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स के आगे दो नंबर लिखा हुआ है। शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स में हमेशा हमारा प्रोविजन फॉर टैक्सेशन होता है, सॉरी शॉर्ट टर्म प्रोविजन में हमेशा हमारा प्रोविजन फॉर टैक्सेशन होता है। और शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स में दो चीज़ें होती हैं हमारी, बैंक ओवरड्राफ्ट और कैश क्रेडिट जो हमारी फाइनेंसिंग में जाता है, तो इसको ज़रूर चेक करना है हमें। देन फिक्स एसेट्स दे रखी है हमें, tangible intangible, non current investment दे रखा है। फिक्स एसेट और नॉन करंट इन्वेस्टमेंट कहाँ जाती है ये हमारी इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में। और shares, borrowings, short term borrowings, shares, long term borrowings, short term borrowings, interest paid, dividend paid, ये कहाँ जाता है हमारा फाइनेंसिंग एक्टिविटी में। देन हमें करंट इन्वेस्टमेंट दे रखा है। करंट इन्वेस्टमेंट किसका पार्ट होता है, बार बार पूछती रहूंगी मैं ये आपसे, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का। तो करंट इन्वेस्टमेंट किसका पार्ट होता है, कैश एंड कैश इक्विवेलेंट का, इसलिए इसको बाकी एसेट्स के साथ में क्लब नहीं करना। जब लास्ट में बिल्कुल CASH FLOW STATEMENT के एंड में कैश एंड कैश इक्विवेलेंट लेंगे वहां पर इसे यूज करेंगे, अभी शुरू में ही नोट कर लो ये बात। देन इन्वेंट्रीज दे रखा है, नोट नंबर सेवन दे रखा है, ज़रूर देखना है। Then cash and cash equivalent दे रखा है, इसको तो हम यूज़ करेंगे ही करेंगे। आगे नोट्स टू अकाउंट्स में दे रखा है रिजर्व्स एंड सरप्लस माइनस का एक लाख और चार लाख। हमेशा प्रॉफिट निकालते हैं क्लोजिंग माइनस ओपनिंग, चार लाख माइनस माइनस का एक लाख, कितना आ जाएगा प्रॉफिट, चार लाख माइनस माइनस का एक लाख। कैलकुलेट करके रखो, अभी पूछूंगी। फिर लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स में डिबेंचर्स ओपनिंग और क्लोजिंग, इंटरेस्ट दे रखा है। Interest is always calculated on the opening balance until and unless the question says otherwise. कुछ और कहता है क्वेश्चन तब तक, वरना ओपनिंग पर कैलकुलेट करा जाता है हमारा इंटरेस्ट। देन बैंक ओवरड्राफ्ट, कौन सी एक्टिविटी में जाएगा बैंक ओवरड्राफ्ट हमारा, फाइनेंसिंग एक्टिविटी में। कौन सी एक्टिविटी में, फाइनेंसिंग में। बढ़े तो इनफ्लो, घटे तो आउटफ्लो। ये भी यहाँ पर भी लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स के साथ में भी बढ़े तो इनफ्लो, घटे तो आउटफ्लो। शॉर्ट टर्म प्रोविजन के लिए हम बनाएंगे प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट। यहाँ पर मशीनरी अकाउंट दे रखा है और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन दे रखा है। अगर इससे रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन दे रखी होगी तो हम इन दोनों को अकाउंट बनाएंगे। गुडविल साठ हज़ार से चालीस हज़ार हो रहा है, यानी कि गुडविल राइट ऑफ हो रही है। गुडविल रिटर्न ऑफ आपको याद होगा कहाँ लिखा जाता है, इन्वेंट्रीज में उसने बताया हमें स्टॉक इन ट्रेड दे रखा है। फिर कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिया है, twelve percent debentures were redeemed on इकतीस मार्च। डिबेंचर्स इकतीस मार्च को रिडीम हो रहे हैं, इसका क्या मतलब है अभी डिस्कस करते हैं। देन टैक्स पेड दे रखा है, अंडरलाइन द वर्ड पेड, क्या दे रखा है, टैक्स पेड। अगर टैक्स पेड हमें दे रखा है तो हम प्रोविजन मेड निकालेंगे। ज़रा वीडियो को पॉज करके प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट बना लो।
Provision for tax account by balance brought down to balance carried down opening balance कितना दे रखा है? एक लाख अस्सी हज़ार। क्लोजिंग बैलेंस दे रखा है एक लाख चालीस हज़ार। इधर क्या आता है? By P and L made मतलब कि प्रोविज़न मेड और यहाँ पर आता है टू क्या लिखूँ? टू बैंक पेड इसका मतलब इतना हमने टैक्स पे किया है। क्वेश्चन में इन दोनों में से क्या दे रखा है हमें? टैक्स पेड दे रखा है। तो पुट कर लेंगे, कितना पेड दे रखा है? एक लाख चालीस हज़ार। सो टू बैंक पेड में हम यहाँ पर एक लाख चालीस हज़ार लिख देंगे। अब यहाँ पर क्या करेंगे? दोनों को प्लस करेंगे, दो लाख अस्सी हज़ार। इधर भी दो लाख अस्सी हज़ार लिखेंगे और यहाँ से माइनस करा एक अस्सी तो हमारा अमाउंट आ गया एक lakh by P and L made. P and L made कहाँ जाएगा? ऑपरेटिंग में प्लस और बैंक पेड कहाँ जाएगा? ऑपरेटिंग में सबसे नीचे माइनस। पता होना चाहिए हम ये अकाउंट क्यों बना रहे हैं। अब बात करते हैं अपना मशीनरी अकाउंट और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट की। हमें मशीनरी अकाउंट और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट बनाना आता है, लेकिन इस क्वेश्चन में एसेट से रिलेटेड और कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दी है, तो ये छोटी सी बात लिख लो आप, क्योंकि मैंने आपको पहले भी कहा था हर क्वेश्चन में से हमें कुछ नई बात सीखने को मिलेगी। अगर क्वेश्चन में मशीनरी अकाउंट और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट दिया है तो हम मशीनरी अकाउंट और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट अलग अलग से बनाते हैं। लेकिन अगर क्वेश्चन में मशीनरी अकाउंट और एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट दिया हुआ है और कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन नहीं दी गई है तो ऐसे में अकाउंट ना बनाएँ। अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं है, केवल डिफरेंस निकाल लो। कैसे डिफरेंस निकाल सकते हैं? जैसे कि मशीनरी का क्लोजिंग माइनस ओपनिंग। ज़रा अपना क्वेश्चन देखो, मशीनरी का क्लोजिंग कितना दे रखा है? यहाँ नोट्स टू अकाउंट्स में देखा, मशीनरी का क्लोजिंग है हमारा चौबीस लाख छः हज़ार और ओपनिंग है सोलह लाख बयालीस हज़ार। एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का भी नोट करके रख लो, अभी पूछूंगी। क्लोजिंग चार लाख, ओपनिंग दो लाख दो हज़ार। तो हम मशीनरी का क्लोजिंग माइनस ओपनिंग निकाल लेंगे यहाँ पर चौबीस लाख छः हज़ार माइनस सोलह लाख बयालीस हज़ार। डेप्रिसिएशन घटाने से पहले वाला अमाउंट लेंगे, कितना अमाउंट आ गया? सात लाख चौंसठ हज़ार, seven lakh sixty four thousand. इसका मतलब क्या है? क्लोजिंग बड़ा है। कैसे बड़ा क्लोजिंग? हमने कोई मशीन को ख़रीदा होगा और जब हम मशीनरी को परचेज करते हैं तो कैश हमारे पास से जाता है, तो हम उसको आउटफ्लो कहते हैं। आगे एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन की बात करते हैं। वो हमने क्लोजिंग माइनस ओपनिंग किया, चार लाख में से दो लाख दो हज़ार को माइनस किया, टू लाख टू थाउजेंड को अमाउंट आ गया एक लाख अट्ठानवे हज़ार। ये जो one lakh ninety eight thousand है ये पी एंड एल में जाएगा। ये क्या है? पूरी एसेट का डेप्रिसिएशन ड्यूरिंग द ईयर. ये जो एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन बढ़ रहा है हमारा, ये नोट करके रख लो। दो बातें हो गई हमारी, प्रोविजन फॉर टैक्सेशन अकाउंट बन गया, फिक्स एसेट अकाउंट का डाटा क्लियर हो गया हमारा।
अब अपना इंपॉर्टेंट वर्किंग नोट बनाते हैं, जिसमें हम profit before tax and extraordinary item calculate करेंगे। कैसे निकालते हैं इसमें? प्रॉफिट आफ्टर टैक्स निकालते हैं सबसे पहले, क्लोजिंग माइनस ओपनिंग चार लाख माइनस माइनस का एक लाख हो गया हमारा पाँच लाख। इसमें हम चार चीज़ें प्लस करते हैं। कितनी चीज़ें प्लस करते हैं? चार। Number one, provision for tax made, कितना निकाला था हमने वहाँ पर? By P and L made एक लाख। फिर नंबर टू प्रपोज डिविडेंड, इस क्वेश्चन में नहीं है डैश, डिविडेंड से। Number three interim dividend dash. Number four transfer to general reserve या रिजर्व। इन सबको प्लस किया तो हमारा अमाउंट आ गया profit before tax and extraordinary item. यहाँ से अपना सवाल शुरू करते हैं। CASH FLOW STATEMENT का फॉर्मेट बना लो पहले वीडियो को पॉज करके। CASH FLOW STATEMENT of K K limited for the year ended इकतीस मार्च, जो आपको डेट डालनी है लास्ट वाले ईयर की, मतलब जो करंट ईयर है। देन फर्स्ट पॉइंट, सबसे पहले एक्टिविटी लिखते हैं हम, cash flow from operating activities. और कहाँ से शुरुआत होती है, अब तक आपको याद हो गया होगा कहाँ से शुरुआत होती है, profit before tax and extraordinary items. कितना दे रखा है profit before tax and extraordinary item जो हमने वर्किंग नोट में निकाला है, सिक्स लैक्स, छः लाख रुपए हमने यहाँ पर लिखा। आपके वर्किंग नोट आगे पीछे हो सकते हैं, ये ना सोचें कि वर्किंग नोट आपका वन होगा, टू होगा, थ्री होगा, आपकी कैलकुलेशन पर डिपेंड करेगा या आपने उसको कब बनाया है। Then profit before tax and extraordinary item मैंने सिक्स लैक्स लिख दिया। इसमें क्या प्लस करते थे, non cash and non operating expenses. क्या होता था, क्या एब्रीविएशन याद करी उसकी हमने, पेप्सी पी के दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे। क्या क्या आता है उसमें, प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट, फिर दूसरे से premium on redemption of debentures, I से इंटरेस्ट पेड, डी से डेप्रिसिएशन, दूसरे डी से discount on issue of debentures, L से loss on sale of fixed assets, G से goodwill written off, patent written off, और माइनस करते थे तो माइनस की दो आइटम्स कौन सी कौन सी थी, इंटरेस्ट रिसीव्ड और profit on sale of fixed assets. अपने क्वेश्चन में देखो इनमें से कौन कौन सी आइटम्स हैं। Premium on redemption of debentures है, नहीं है। प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट है, नहीं है। इंटरेस्ट पेड, इंटरेस्ट पेड निकाला जाएगा लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स पर। कहाँ पर निकाला जाएगा, लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स पर। उसको देखते हैं। क्वेश्चन में हमें लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स दे रखी है, नोट नंबर दे रखा है, दस लाख से नौ लाख हो रहा है, और यहाँ पर हमारा नोट्स टू अकाउंट्स में हमें लॉन्ग टर्म बोरोइंग्स दे रखा है ट्वेल्व परसेंट डिबेंचर्स और दस लाख से नौ लाख हो रहा है। नीचे उसने एक बात बोली है हमें यहाँ पर एडजस्टमेंट में that twelve percent debentures were redeemed on इकतीस मार्च दो हज़ार पंद्रह, साल के अंत में रिडीम हो रहे हैं। साल के अंत में डिबेंचर्स रिडीम होने का मतलब क्या होता है, कि हमने पहले तो उस इंटरेस्ट डिबेंचर्स को यूज़ करा और फिर पूरा साल और फिर उसके बाद में एंड में हमने जाके उनका पैसा लौटाया। हमने पढ़ा था that interest is always calculated on the opening balance until and unless the question says otherwise या कुछ और कहता है क्वेश्चन। यहाँ पर उसने साल के अंत में बोल रहा है, हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, हम क्या करेंगे, इंटरेस्ट पेड निकाल इकतीस मार्च को रिडीम करने का मतलब जैसे अभी हमने कहा डिबेंचर्स का पैसा पूरे साल यूज़ करेगा और फिर उसको रिडीम करेगा, तो हम पूरा पैसा लगा इंटरेस्ट निकालेंगे ओपनिंग बैलेंस के ऊपर। और क्वेश्चन में ओपनिंग बैलेंस दे रखा है हमारा दस लाख, इंटरेस्ट का रेट बारह परसेंट, तो हमारा इंटरेस्ट पेड आ गया एक लाख बीस हज़ार। तो क्वेश्चन में हमें पता चल गया इंटरेस्ट पेड है एक लाख बीस हज़ार, वो हमने यहाँ पर लिख दिया। डेप्रिसिएशन है, हमने अब एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन का डिफरेंस निकाला था, कितना आया है अपनी कॉपी में देखो, एक लाख अट्ठानवे हज़ार। Discount on issue of debentures है नहीं, loss on sale of fix asset है ही नहीं क्योंकि कोई फिक्स एसेट नहीं बिक्री। Goodwill written off, patent written off, goodwill देखो बैलेंस शीट में साठ से चालीस हो रही थी, कितना राइट ऑफ कर रहे हैं हम, बीस हज़ार। और इंटरेस्ट रिसीव्ड और profit on sale of fix asset कुछ नहीं दे रखा है, ज़ीरो है। जोड़ने वालों को जोड़ा, घटाने वालों को घटाया, लास्ट का जो आंसर आया, वीडियो को पॉज करके देखो क्या आपका नौ लाख अड़तीस हज़ार आ रहा है। So the answer is operating profit before tax and working capital change. तो उसने हमें प्रॉफिट आफ्टर टैक्स से हम बिफोर टैक्स बनाते हैं, बिफोर टैक्स से हम उसको ऑपरेटिंग प्रॉफिट बना देते हैं। अब ऑपरेटिंग प्रॉफिट में क्या करेंगे हम, याद है, डिक्रीज इन करंट एसेट्स और इंक्रीज इन करंट लाइबिलिटी को प्लस करेंगे और increase in current assets and decrease in current liability को करेंगे माइनस। क्वेश्चन पर चलते हैं अपने, पहले करंट लाइबिलिटी देखते हैं कौन सी कौन सी यूज़ कर सकते हैं। शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स मैंने पहले ही बताया था, ये कहाँ जाएगी हमारी फाइनेंसिंग एक्टिविटी में से छोड़ दो। शॉर्ट टर्म प्रोविजन के लिए हमने क्या बनाया है, प्रोविजन फॉर टैक्स अकाउंट, इसे छोड़ दो, बचा ही नहीं, करंट लाइबिलिटी होगी खत्म। अब करंट एसेट्स में देखो कौन कौन से नाम दे रखे हैं हमें। Current investment, current investment is a part of cash and cash equivalent, इसे छोड़ दो, बचा क्या, इन्वेंट्रीज, केवल एक बचा, और कैश एंड कैश इक्विवेलेंट को हमें छोड़ना पड़ता है, ये हम करंट एसेट में नहीं लेते। तो इन्वेंट्रीज हमारी बची है और नब्बे हज़ार से दो लाख हो रही है, नब्बे हज़ार से दो लाख हमारी इन्वेंट्रीज बढ़ रही है, इंक्रीज हो रही है, करंट एसेट इंक्रीज हो रही है, क्या करें इसको? तो अपने कैश फ्लो स्टेटमेंट में ये वाला कॉलम रहा खाली, minus increase in current asset and decrease in current liability को माइनस किया, इन्वेंट्रीज आ गई एक लाख चौबीस हज़ार, इसको हमने माइनस किया उसमें से, तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट बदलकर हमारा क्या बन गया, cash flow from operating activities before tax. क्या बन गया, cash flow from operating activities before tax. अब हम इसमें से क्या माइनस करें, टैक्स पेड। अभी निकाला था ना हमने टैक्स पेड, तो कितना है हमारा टैक्स पेड, एक लाख चालीस हज़ार। हमने इसमें से माइनस किया, फाइनल आंसर आया cash flow from operating activities after tax छः लाख चौहत्तर हज़ार। वीडियो को पॉज करके देखो क्या यही आपका आंसर आ रहा है या नहीं आ रहा है।
और पहली आइटम होगी जो हमारे सेकंड कॉलम में लिखी जाएगी। अभी तक ये खाली चल रहा था हमारा कॉलम, तो कितना आ गया cash flow from operating activities, छः लाख चौहत्तर हज़ार बाहर के कॉलम में लिख दिया और यहाँ तक लाइन खींच दी। यहाँ पे नहीं, यहाँ तक हमने पूरी लाइन खींच दी। अब दूसरी एक्टिविटी, दूसरी एक्टिविटी क्या है हमारी, cash flow from investing activity. Investing activity का संबंध किस किस से होता है? Fixed assets, non current investment, interest received, dividend received, rent received. ये हमारे इन्वेस्टिंग एक्टिविटी के पार्ट होते हैं। देखो क्या क्या है यहाँ पर। मशीनरी का भी हमने कैलकुलेट किया था, हमारा आउटफ्लो में आ रहा था, इनफ्लो में कुछ नहीं है, सो आउटफ्लो है। Payment for purchase of machinery seven lakh sixty four thousand अभी वर्किंग नोट बनाया था हमने। Fixed asset complete. Non current investment देखो ज़रा, हमारी नॉन करंट इन्वेस्टमेंट डेढ़ लाख से दो लाख हो रही है, इन्वेस्टमेंट बढ़ रही है, एसेट बढ़ रही है, इसका मतलब हमने खरीदी है, पैसा गया है हमारे पास से, तो हम यहाँ पर शो कर देंगे purchase of non current investment minus का फिफ्टी थाउजेंड, जोड़ने वालों को जोड़ा, घटाने वालों को घटाया, माइनस का आठ लाख चौदह हज़ार आया, इसी को हमने बाहर लिखा। क्या नाम है ये, वीडियो को पॉज करके पहले यहाँ तक पहुँचना। क्या है ये हमारा net cash flow from investing activities. अब क्योंकि पैसा माइनस में आ रहा है तो we can use, we can write the word cash used in investing activities. कितना पैसा इन्वेस्टिंग एक्टिविटी में यूज हो गया, आठ लाख चौदह हज़ार। तो ऑपरेटिंग से छः चौहत्तर आया, इन्वेस्टिंग से आठ चौदह चला गया। तीसरी एक्टिविटी का नाम बताओ, financing activity. So cash flow from financing activity निकालते हैं और फाइनेंसिंग एक्टिविटी के लिए हम क्या क्या देखते हैं, shares, debentures, loan, bank overdraft, cash credit, interest paid, dividend paid. क्या क्या देखते हैं फाइनेंसिंग एक्टिविटी के लिए, shares, debentures, loan, bank overdraft, cash credit, interest paid, dividend paid. Check करते हैं, नोट करते जाना अपने क्वेश्चन में। सबसे पहले शेयर्स आठ लाख से दस लाख हो रहे हैं, शेयर्स का बढ़ना इनफ्लो में आएगा, कितना लिख लो कहीं पर, दो लाख। अब शेयर्स के बाद में डिबेंचर्स पे आओ, लॉन्ग टर्म बोरोइंग से मिलता है, दस से नौ हो रहा है, घट रहा है, डिबेंचर्स का घटना, पैसा जा रहा है आउटफ्लो में, शेयर्स डिबेंचर्स हो गया। तीसरा नाम क्या है हमारा, लोन। कहीं पर लोन है लॉन्ग टर्म या short term, short term borrowings है। शॉर्ट टर्म बोरोइंग्स हमारा बैंक लोन भी हो सकता है, बैंक ओवरड्राफ्ट भी हो सकता है। हमें पता चल रहा है यहाँ नोट्स टू अकाउंट्स में देखने से कि हमारा बैंक ओवरड्राफ्ट है। देन तो बैंक ओवरड्राफ्ट देखते हैं, हमारा एक से तीन हो रहा है, हमने लोन लिया, इंक्रीज है तो inflow, increase in bank overdraft inflow में, आई से इंक्रीज, आई से इनफ्लो, तो ये बैंक ओवरड्राफ्ट हमारा इनफ्लो में आ जाएगा दो लाख। ये इनफ्लो में आया शेयर्स का, बैंक ओवरड्राफ्ट हमारा इनफ्लो में आया और लॉन्ग टर्म बोरिंग्स आया हमारा आउटफ्लो में। शेयर्स हो गया, डिबेंचर्स हो गया, बैंक ओवरड्राफ्ट हो गया, कैश क्रेडिट क्वेश्चन में है नहीं, इंटरेस्ट पेड निकाला था हमने, इंटरेस्ट पेड ट्वेल्व परसेंट निकाला था ओपनिंग बैलेंस पर, कितना आया था, और डिविडेंड पेड इस क्वेश्चन में है नहीं है। तो अब अपना cash flow from financing activity बनाते हैं। इंफॉर्मेशन नोट कर ली, ओके।
एक बार वीडियो को पॉज करके खुद फाइनेंसिंग एक्टिविटी बनाने की कोशिश करो और फिर यहाँ से मैच करना। पॉज द वीडियो. ओके, अब देखो अगर आपने कर लिया है तो क्या आपका आंसर आ रहा है। इनफ्लो में proceeds from issue of shares दो लाख रुपए, then increase in bank overdraft दो लाख रुपए, then payment for long term borrowings debentures के लिए पेमेंट करिए एक लाख, देन इंटरेस्ट पेड एक लाख बीस हज़ार, डिविडेंड पेड है नहीं, जोड़ने वालों को जोड़ा, घटाने वाले को घटाया, हमारा अमाउंट आ गया। Net cash flow from financing activities एक लाख अस्सी हज़ार, यही एक लाख अस्सी हज़ार लिख दिया हमने यहाँ पर। अब पूरी लाइन खींच दी। Now cash generated during the year from operating, investing and financing, तीनों एक्टिविटीज से कितना कैश जनरेट हुआ है, बना है, one plus two plus three करके हमने निकाला। हम यहाँ पर देखना है जमा हो रहा है तो इसको हम net cash increase during the year भी कह देते हैं। Net cash increase during the year या net cash decrease during the year के नाम से भी हम इसको कह सकते हैं। अब इसमें क्या प्लस करेंगे, cash and cash equivalent in the beginning. इस क्वेश्चन में कैश एंड कैश इक्विवेलेंट दो दे रखे हैं, एक तो कैश दे रखा है हमारे पास में और दूसरा दे रखा है करंट इन्वेस्टमेंट। तो कैश कितना दे रखा है ओपनिंग, ज़रा देखो क्वेश्चन में ओपनिंग कैश दे रखा है एक लाख बीस हज़ार और ओपनिंग करंट इन्वेस्टमेंट दे रखा है हमारा एक लाख बीस हज़ार। तो एक बीस और एक बीस को जोड़ा तो total cash and cash equivalent आ गया हमारा दो लाख चालीस हज़ार। और ये हमारे क्लोज, जब हम इसको cash generated during the year में प्लस करें तो हमारे क्लोजिंग कैश के बराबर आना चाहिए। ज़रा closing cash and cash equivalent देखो कैसे निकलेगा। क्लोजिंग कैश दे रखा है एक लाख अस्सी हज़ार, क्लोजिंग करंट इन्वेस्टमेंट दे रखा है एक लाख, दोनों को जोड़ा तो दो लाख अस्सी हज़ार हमारा क्लोजिंग है। ये नोट कर लो, बार बार हम इस क्वेश्चन पे नहीं आएंगे ना फिर। करंट इन्वेस्टमेंट, क्लोजिंग और closing cash and cash equivalent. तो हमने ओपनिंग में अपने जनरेटेड ड्यूरिंग द ईयर में cash and cash equivalent in the beginning को प्लस किया तो हमारा cash and cash equivalent at the end दो लाख अस्सी हज़ार आ गया। यही आ रहा था हमारा वहाँ पर। अगर ये हमारा closing cash and cash equivalent के टोटल से मैच करता है, इसका मतलब हमने बिल्कुल ठीक किया है अपना सवाल। कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में क्या क्या आता है? Cash in hand, cash at bank, short term deposits, current investment and marketable securities. ये पांचों नाम आपको याद होने चाहिए। अब आज का असाइनमेंट इलस्ट्रेशन नंबर 53 है, आर एस लिमिटेड दिल्ली में 2017 में क्वेश्चन आया है। इलस्ट्रेशन 54 DCX लिमिटेड का है, 2019 में क्वेश्चन आया है। इलस्ट्रेशन 56 थर्मल पावर लिमिटेड का है, सीबीएसई में 2015 में क्वेश्चन आया है। तीनों क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है आपको। Thank you.